हैँ एक हेलो फ्रेंट्स बेल्कम बैक टू माई चैनल आज हम बनने वाले हैं ऐसे नास्ता तो मैंने उबल के लिया है इस खुल को अख्छे से मैश कर लिया है नालू मिक्स करें गर्ण यह डाल दिया मैंने श्वाद के अनुसार इसमें नमक ठीव नाल मिर्ची पाउडर अर इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालें गे बारी कटा हुआ धनिया डाल देंगे अब इन सब को हम हाथों की साइपा से मैस कर लेंगे अब मैंने यह ब्रेड दिया है ब्रेड पे हम आलू जो हमने मसाले मिक्स करके रखा है उस आलू से थोड़ा लेंगे और इसको इस परीके से फैलाते हुए ब्रेड पे हम रख लेंगे इसके वोपर अब हमको फिल करना है चीज स्लाइस इसको मच्छे से पूरे ब्रेड पे लगा देगे इसके वोपर अब हम रख देंगे चीज स्लाइस अब हम दूसरे ब्रेड से कवर कर देंगे इसको साड में रख लेंगे इसी तरीके से हम बागी के ब्रेड में भी फिलिंग कर लेंगे पहले हम आलू रखेंगे इस पर आप आलू की टिक्की जैसी बना के रख सकते हैं इसी तरीके से हम इसके ऊपर भी चीज स्लाइस रखेंगे और इसको दूसरे ब्रेड से कवर कर देंगे इसी तरह से हम सारे ब्रेड बना कर तयार कर देंगे यह चीज सेंडविच है इसको आप बच्चों के लंच वाक्स में भी रख सकते हैं नास्ते में भी बना सकते हैं इसली बन जाते हैं जटपट से चलिए अब इनको फ्राई कर लेते हैं फ्राई पैन मैंने रख दिया है फ्राई पैन गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे एक चमच गही इसको पूरे पर फैला देंगे अच्छे से अब हम यह सेंडविच जो चीज सेंडविच है इसको हम रख जाएंगे यह एक साइट से फ्राई हो गया है अब इसको हम निकाल लेंगे इस तरीके से कल्ची के ऊपर कर लेंगे इस पर हम फिर से घी डालेंगे और पलट के दूसरी साइट से लो फ्लैम पर हमको फ्राई करना है जिससे चीज भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और ब्लेड भी एक्दम ब्राउन-ब्राउन क्रंची सा शिख के तयार होगा कि यह चीज सेन्ट विच फ्राई हो चुका है है अच्छे से इसमें यह चीज लगा है मैं इसको यह निकाल लेंगे आप देख सकते हैं यह चीज अशे से मेल्ट हो गई है इसी तरह से अब हम फिर से इस पर एक चमच घी डालेंगे और यह चीज संडविच इस पर रख देंगे गयास के फ्लैम को लो ही रखेंगे यह हमारा तूसरा चीज संडविच भी अच्छे से फ्राई हो गया है इसको भी हम निकाल लेंगे यह चीज संडविच ब्रेकफास्ट बनकर तयार है अगर आपको चीज संडविच की रेस्पी पसंद आए तो वीडियो को शेयर करें इसको हम इस तरीके से स्पर्ट कर लेंगे आप देख सकते हैं एक दम से अच्छा था ब्रेक फस्ट बनाने में अज़र्पट बनकर तयार हो जाता है पलीज लाइक एंड शेयर